नमस्कार फ्रेंड्स, मैं संतोष पाटिल, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसे कि जनरली हम तो रूफिंग में ही ज़्यादातर काम करते हैं और काफ़ी ज़्यादा रूफिंग में ही इंटरेस्ट रखते हैं। लास्ट टाइम हमारे एक साइट चालू थी बांधवगढ़, जो कि एमपी में आता है। तो फिर जब भी मैं वहाँ पे गया और बाद में वहाँ पे जो लोकल ट्रेडिशनल टाइल थी उसका काफ़ी बारीकी से मैंने देखा और मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग टाइल लगी वो, और मैंने सोचा कि चलो वो वही चीज़ें जो है जो मैंने देखी है मैं आपके साथ शेयर करूँ। तो फिर आज का ये वीडियो रहेगा कि जो ट्रेडिशनल टाइल है एमपी से उसके बारे में रहेगा। फ्रेंड्स, इसमें जो टाइलें हैं करीब आप देख सकते हैं इस टाइप की टाइल्स है, राउंड टाइल है। जनरली उसको हाफ राउंड टाइल बोलते हैं। आप यहाँ से यहाँ पे उसका जो अगर अंतर देखते हैं तो करीब छः इंच का है। इसकी जो लेंथ आती है दस इंच का है, दस इंच की है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात है ये प्योर क्ले से बनी हुई है। काफ़ी बढ़िया क्ले उस टाइम शायद यूज़ की हुई होंगी, इसीलिए वो इतनी दिन तक टाइल टिकी हुई है। लेकिन जितनी भी जो भी क्ले यूज़ की गई है काफ़ी हेवी, मतलब ज़्यादा थिक वाली यूज़ की गई है। इसमें से जो स्टोन्स दिखते हैं उससे पता चलता है कि शायद पाँच या छः एम एम तक की जो स्टोन्स उसमें है, तो फिर पाँच या छः एम एम तक की जो मिट्टी है इसमें से यूज़ की गई है। काफ़ी रफ है, देखने से ही पता चलता है कि हैंडमेड है और हैंडमेड ही थी पहले से ही, तो उसमें कोई डाउट नहीं है। आप देख सकते हैं अगर दो टाइल अगर हम देखते हैं तो दो टाइल में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क दिखता है आपको, लेकिन हैंडमेड है तो फिर ऐसे हो सकता है। ये देखिए आप, बिल्कुल कुछ इस तरीके से बनती थी ये टाइल लगा लगाने के बाद होती थी। उसके बाद उसका जो ओवरलैपिंग था वो ओवरलैपिंग करीब दो इंच के आसपास है, तो फिर कुछ इस तरीके से दिखेगा दे, देखते हो। और सेम ऐसी ही टाइल यहाँ से ऐसे कुछ उल्टे इसके हिसाब से भी बैठेगी। मतलब करीब एक स्क्वायर फीट में अगर हम उसका काउंटिंग करते हैं तो करीब छः पीस के आसपास बैठती है। सामने वाला जो ये हिस्सा जो है वो करीब छः इंच का है, तो पीछे वाला जो हिस्सा है वो करीब चार इंच के आसपास आता है। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। इसमें और भी काफ़ी सारे अलग अलग भी टाइल्स है, वो भी हम उसके साथ ही दिखाएंगे अभी। काफ़ी जगह पे ये फ्लैट ही टाइल लगती थी और ऐसे कुछ राउंड शेप में ये हाफ राउंड बैठ बिठाते थे, ताकि जिसके वजह से उसका लुक जो है वो हाफ राउंड का ही दिखता है, फ्लैट और हाफ राउंड का दिखता है। ये भी बढ़िया लुक दिखता है। और काफ़ी जगह पे तो ऐसे ही फ्लैट टू फ्लैट ही बिठाते थे, तो वो भी एक अलग लुक रहता था। इस टाइल का जो वेट आता है वो करीब एक किलो के आसपास आ जाता है एक टाइल का। और अगर ये हाफ राउंड वाले अगर टाइल लेते हैं तो करीब इसका वेट आ जाता है 800 ग्राम्स। जनरली ये एक टाइल आ जाती है हाफ राउंड में ही है, जिसकी डेप्थ सबसे बढ़िया है। हमने वहाँ पे देखा करीब ये जो डेप्थ है यहाँ से यहाँ तक, तो ये डेप्थ है करीब चार इंच के आसपास मिलते हैं। सबसे बढ़िया डेप्थ है ये, क्योंकि इतनी डेप्थ वाली मैंने आज तक कभी कोई टाइल नहीं देखी थी। डेप्थ की वजह से पानी लीकेज होने के चांसेस बराबर ना के बराबर रहते हैं। यहाँ से यहाँ तक उसकी जो लेंथ रहती है साढ़े बारह इंच है, ओवरलैपिंग दो इंच है, और यहाँ से यहाँ तक की उसकी विड्थ है छः इंच, और यहाँ से यहाँ पर चार इंच की विड्थ मिलती है। अगर हम दो राउंड मुझे हाफ राउंड टाइल अगर यहाँ पे लगाते हैं तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी बढ़िया यहाँ पे जो नाली है वो बढ़िया बनती है और ऐसे बिल्कुल कुछ इस तरीके से हम उसको बिठा भी सकते हैं। काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट है ये। जो फिनिशिंग है वो आपने शायद देखा रहेगा यहाँ पे। यहाँ पे जब ये टाइल बनाई होगी तो इसके नीचे एक डाई रही होगी और इसकी इम्प्रेशंस भी इसके ऊपर दिखते हैं और प्योर हैंडमेड है तो बाहर से जो भी है वो हैंडमेड के ही इम्प्रेशंस है। तो एक सबसे बढ़िया टाइल है और काफ़ी दिन से ये चल रही है और मुझे ऐसे लगता नहीं कि ये टाइल देखने के बाद कि बीस या तीस या फिर चालीस साल के बाद भी उसे कुछ फ़र्क पड़ा है, क्योंकि बढ़िया तरीके से वो पकाई गई टाइल है। तो फिर टाइल ये सबसे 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 बढ़िया टाइल है ये। ये एक स्क्वायर फीट में करीब 4.5 पीसेस बैठते हैं। इसका जो कलर मिलेगा आपको थोड़ा सा ब्राउनिश कलर मिलेगा। जनरली हम मैंगलोर टाइल अभी तक देख चुके हैं तो जनरली रहती है रेड कलर की, डार्क रेड या फिर ऑरेंज कलर। और अदर हाफ राउंड वगैरह हाफ राउंड वाली जो टाइल दिखे है वो तो ब्लैक रहते हैं, लेकिन जनरली ये ब्लैक या फिर रेड नहीं है, ब्राउनिश कलर में आपको मिल जाती है जनरली वो साइड में। ब्लैक में तो कहीं पर भी नहीं मिलती है और रेड कलर में भी करीब करीब ना के बराबर है, लेकिन इसका कलर थोड़ा सा अलग रहता है, ये ब्राउनिश कलर रहता है। मिट्टी भी है वो ज़्यादा थिक है, चार से पाँच एमएम या फिर पाँच से छः एम एम तक की मिट्टी इसमें यूज की गई है। इस एक टाइल का वेट करीब जाएगा एक किलो सौ ग्राम के आसपास। इसमें और एक वर्जन आता है, जैसे कि पहले इसके पहले हमने जो बड़ी छोटी टाइल देखी थी, अगर इसमें आप देखते हैं तो ये बड़ी वाली टाइल है, यहाँ से यहाँ करीब आती है ग्यारह इंच और यहाँ से यहाँ साढ़े बारह इंच की लेंथ मिलती है। यहाँ पे ओवरलैपिंग के लिए यहाँ पे थोड़ा सा कर्व दिया गया है, तो फिर ये जो ऑप्शन है ऑफसेट है, तो इसके वजह से यहाँ पे इसकी जो लेंथ मिलती है करीब साढ़े नौ इंच के आसपास। इसका अगर कवरेज एरिया अगर हम देखते हैं तो 210 टाइलें लगती है हंड्रेड स्क्वायर फीट कवर करने के लिए। वेट करीब एक टाइल का आ जाएगा तीन किलो तीन सौ ग्राम तक। और इसका जो थिकनेस है आप देख सकते हैं कई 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 पे जगह पे एक इंच है, सवा इंच है। और टाइल का जो थोड़ा सा यहाँ से अगर देखते हैं तो हमेशा हर टाइल को थोड़ा सा कवर रहता है, ये थोड़ा सा ऊपरी हिस्सा रहता है, ये थोड़ा सा नीचे वाली साइड में आता है। ये करीब इसकी जो हाइट रहती है दो इंच आती है। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि इसकी जो नाली है काफ़ी बड़ी है, तो फिर इसमें से पानी आराम से निकल सकता है, लीकेज होने के चांसेस नहीं है या फिर ओवरलैप होकर कहीं बाजू में जाने के कोई भी चांसेस नहीं है। आप अगर देख सकते हैं यहाँ पे, ये देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया टाइल है, ये थोड़ी सी उल्टी हो गई है, देखिए बिल्कुल कुछ इस तरीके से लग सकते हैं और इसके ऊपर दूसरी टाइल आ जा आ सकती है। इसके सिवा उसके साथ और भी एक ऑप्शन है, जैसे कि मैंने पहले भी आपको हाफ राउंड में दिखाया था, तो हाफ राउंड मतलब ये फुल टाइल बैठेगी और दो टाइल के बीच में ऐसे हाफ राउंड करके भी एक टाइल आ सकती है इसमें, और ऐसे भी काफ़ी जगह पे भी बिठाया गया है। तो फिर ये एक सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि जितने भी हमने एमपी में टाइलें देखी है तो इसमें से फ्लैट टू फ्लैट वाली टाइल या फिर half round to half round वाली टाइल, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हाफ राउंड और फ्लैट टाइल भी मिक्स करके लगाई गई है, जो कि कॉम्बिनेशन आज तक मैंने कहाँ पर भी नहीं देखा था और ये सबसे बड़ा कॉम्बिनेशन है। ये जनरली जो टाइल है आज तक मैंने जहाँ पे भी देखी है तो ज़्यादा से ज़्यादा एमपी में देखी है और हम बोल सकते हैं नॉर्थ महाराष्ट्र में काफ़ी जगह पे भी है, लेकिन सबसे ज़्यादा तो एमपी में मिलती है। फ्रेंड्स, ये वीडियो हमारा था एमपी के जो मध्य प्रदेश की जो टाइल है, लोकल टाइल है, उसके बारे में। ये अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा है, किसी काम का हो गया है, तो फिर कमेंट ज़रूर करना, शेयर करना, लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे हम हमेशा वीडियो आपके लिए बनाते रहे। मेरा नाम संतोष पाटिल, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल से। धन्यवाद फ्रेंड्स।